हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं ireda की, जिसका आईपीओ अभी हाल ही में आया था और इस कंपनी ने अपने जो भी आईपीओ धारक थे उन्हें गजब का रिटर्न निकाल के दिया था और जो फिलहाल होल्ड किए हुए हैं उनको तो और अच्छा खासा रिटर्न निकाल के देता हुआ दिखाई दे, दे रहा है। और इसी शेयर के बारे में कुछ बहुत बड़े बड़े अपडेट निकल के सामने आए हैं, जिसे हम इस वीडियो में डिटेल से जानने वाले हैं। और चूंकि आप जानते हैं अभी हाल ही में जो कोप 26 से हुआ है उसमें प्रधानमंत्री मोदी जी ने ये अनाउंसमेंट किया है कि ये 2030 तक हम रिन्यूएबल एनर्जी के माध्यम से लगभग 500 गीगावाट का जो एनर्जी होगा वो प्रोड्यूस करते हुए नज़र आएंगे। और मोदी जी इसको अपना टारगेट यानी देश का टारगेट मानते हुए दिखाई दे रहे हैं। और चूंकि आप जानते हैं ये जो कंपनी है वो जो ग्रीन फाइनेंस होता है उसके संदर्भ में ये काम करते हुए दिखाई देती है, अर्थात ये ग्रीन रिन्यूएबल एनर्जी से संबंधित जो भी डेवलपमेंट होते हैं, ग-, खास तौर से जो गवर्नमेंट बैक्ड कंपनियां हैं उनमें वो उसी संदर्भ में ये फाइनेंस करते हुए दिखाई देती है। तो इसी के संदर्भ में कुछ बहुत बड़े-बड़े अपडेट निकल के सामने आए हैं, उसे तो हम देखेंगे ही। साथ ही साथ जो 2024 का टारगेट दिया जा रहा है, 2025 का टारगेट दिया जा रहा है, इसके अलावा 2026, 2027 के साथ साथ जो 2030 का टारगेट दिया जा रहा है उसे भी हम देखने की कोशिश करेंगे कि जो मोदी जी का विजन है कि 2030 तक हम लगभग 500 गीगावाट का जो बिजली उत्पादित कर देंगे रिन्यूएबल एनर्जी के माध्यम से, उस समय तक ये कंपनी कहाँ तक पहुँचते हुए दिखाई देगी, इसे भी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें इसके चार्ट पैटर्न की, तो आज इसमें फिलहाल मामूली सी तेज़ी देखी जा रही है और ये एक सौ अठहत्तर रुपये बीस पैसे पे बंद होता हुआ दिखाई दिया है, जबकि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये एक सौ अस्सी रुपये के आसपास खुलता हुआ दिखाई दिया था और इसमें गिरावट यहाँ पे देखी गई थी, लेकिन फिर से वहाँ यहाँ पे रिकवरी होती हुई दिखाई दे रही है। बात से ये जो कंपनी लास्ट में जाते जाते एक सौ अठहत्तर रुपये बीस पैसे पे बंद होता हुआ दिखाई दिया है, जबकि पाँच दिन के चार्ट पैटर्न की बात करें तो ये कंपनी लगभग दस परसेंट का रिटर्न निकाल के दे चुकी है, जबकि एक महीने की अगर हम बात करें तो इस कंपनी ने एक महीने में लगभग सोलह परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है, जबकि अगर हम छः महीने की बात करें तो छः महीने में इस कंपनी ने पूरा एक सौ संतानवे परसेंट का रिटर्न निकाल के दे चुकी है। और ये चूंकि आप जानते हैं छः महीना भी अभी नहीं हुआ इस कंपनी को जो है लिस्ट होते हुए, और अगर हम मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की अगर हम बात कर लें तो ये कंपनी फ़िलहाल एक सौ तिरासी परसेंट का रिटर्न निकाल के देते हुए दिखाई दी है। तो यहाँ पे आप देखिए जो कंपनी लिस्ट हुई थी एक दिसंबर दो हज़ार तेईस को, और उसके बाद इसमें फ़िलहाल अब इस कंपनी को छः महीने भी गिन चुन के नहीं हुए हैं और इस कंपनी ने लगभग दो सौ परसेंट का रिटर्न निकाल के दे दिया है। और ये जो कंपनी लिस्ट हुई थी लगभग पचास रुपये से लेकर साठ रुपये के बीच में, और इस समय ये एक सौ अठहत्तर रुपये पे ट्रेड करते हुए दिखाई दे रही है। लेकिन एक चीज़ आपको बता दूं, इस कंपनी का भविष्य इतना ब्राइट है क्योंकि ये जो कंपनी जिस क्षेत्र में काम करती है वो फ्यूचर बेस्ड सेक्टर है और साथ ही साथ ये रिन्यूएबल एनर्जी से संबंधित जो भी चीज़ें हैं, चाहे वो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट हो, चाहे वो वो विंड पावर प्रोजेक्ट हो, चाहे वो सोलर पावर प्रोजेक्ट हो, चाहे वो जो तापीय ऊर्जा है उससे संबंधित चीज़ें हों, इन सब में ये फ़िलहाल अपना फाइनेंस देते हुए नज़र आती है। अर्थात ये ग्रीन फाइनेंस से संबंधित चीज़ों पे काम करती है और इस समय चूँकि पूरा विश्व ही ग्रीन फाइनेंस के साथ साथ जुड़ रहा है और रिन्यूएबल एनर्जी के साथ जुड़ता हुआ नज़र आ रहा है, इसलिए इस कंपनी का भविष्य और ज़्यादा उज्जवल होता हुआ दिखाई दे रहा है। और यही कारण है कि ये जो कंपनी फिलहाल जो लिस्ट हुई थी पचास रुपये से लेकर साठ रुपये के बीच में, उसके बाद गजब की तेज़ी इसमें देखी गई है और ये दो सौ रुपये से ज़्यादा का हाई बनाते हुए फिलहाल एक सौ अठहत्तर रुपये पर ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। हम अगर बात करें इससे संबंधित जो न्यूज़ें निकल के आई हैं उसमें, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं उन्नीस फरवरी दो हज़ार चौबीस को एक न्यूज़ निकल के सामने आई है और वो न्यूज़ क्या है इसके बारे में डिटेल से यहाँ पे बता रहे हैं कि ये जो ireda है वो फिलहाल पीएनबी को फाइनेंस ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट के साथ एक माओ या समझौता करते हुए नजर आ रहे हैं। अर्थात ये जो पीएनबी पंजाब नेशनल बैंक है उसके साथ ये ireda एक माओ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग अर्थात समझौता हुआ होता हुआ दिखाई दे रहा है, उसमें ये जो पंजाब नेशनल बैंक है वो फिलहाल जो भी प्रोजेक्ट चलाए जा रहे हैं ग्रीन से ग्रीनरी से संबंधित, रिन्यूएबल एनर्जी से संबंधित, उसमें ये फाइनेंस करते हुए नजर आएंगे ireda को और ireda जो है फाइनेंस करता हुआ दिखाई देगा जो भी अदर जो रिन्यूएबल एनर्जी से संबंधित प्रोजेक्ट चल रहे हैं उसमें। और इसी के संदर्भ में फिलहाल ये पीएनबी के साथ समझौता करता हुआ दिखाई दे रहा है और यही कारण था, यही न्यूज़ निकल के सामने आई थी जिसके बाद इसमें तेज़ी देखने को मिली थी। अगर बात करें दूसरे न्यूज़ की, तो ये न्यूज़ जो निकल के आई है वो ग्यारह फरवरी को निकल के आई है और उस न्यूज़ में क्या बताया गया है कि ये जो कंपनी है ireda वो फिलहाल आईआईटी भुवनेश्वर के साथ एक माओ समझौता करती हुई नजर आई है जो क्लीन एनर्जी इनोवेशन है उस पर। अच्छा, अर्थात ये जो कंपनी है वो सौ जो क्यूब स्टार्टअप जो कॉन्क्लेव है उसमें ये आईआईटी भुवनेश्वर के साथ समझौता करते हुए दिखाई दी थी। और उसमें ये काम क्या करने वाले हैं, उसमें ये फाइनेंस करने वाली है और फाइनेंस का होगा क्या, तो ये रिसर्च एंड डेवलपमेंट होगा उस किस पे, ये रिन्यूएबल एनर्जी से संबंधित चीज़ों पे, और उसका फ़ायदा न केवल आईआईटी भुवनेश्वर को मिलेगा बल्कि ireda को भी मिलेगा और इसके अलावा देश को भी इसका फ़ायदा मिलता हुआ नज़र आएगा, क्योंकि जब भी कोई भी रिसर्च होता है तो उससे न केवल मानवता को फ़ायदा मिलता है बल्कि इससे देश भी तरक्की करता है। और इसी क्षेत्र में रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में फ़िलहाल रिसर्च एंड डेवलपमेंट से संबंधित चीज़ों पे ये समझौता हुआ होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब हम अगर बात करें इसमें अगले न्यूज़ की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं 8 फरवरी को आता हुआ दिखाई दे रहा है और इसमें ये जो कंपनी है वो बता रही है कि ये जो गिफ्ट सिटी में अपना जो एक सब्सिडरी खोलने वाला है, जो ऑफिस खोलने वाली है, उसमें जो आरबीआई है उसको कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं होगा, अर्थात आरबीआई ने इसको अप्रूवल दे दिया है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि फ़िलहाल ireda जो gear up the global presence CMD, अर्थात इनके जो सीएमडी है उन्होंने बोला है कि जो गिफ्ट सिटी है वहाँ पे इनका प्रेजेंस होने का मतलब है कि इसका अब ग्लोबल प्रेजेंस भी होता हुआ दिखाई देगा। अब ये जो है न केवल पैन इंडिया काम करेगा बल्कि ग्लोबल भी इसका प्रेजेंस जल्द ही देखने को आपको मिलेगा। यहाँ पे आप बता रहे हैं कि today receive approval from the Reserve Bank of India up to wholly owned subsidiary in the International Finance Service Center IFSC situation in Gift City Gujarat. अर्थात गुजरात में ये खुलता हुआ दिखाई देगा आईएफएससी सेंटर और उसमें फ़िलहाल इसका आरबीआई का अप्रूवल मिल गया है। अब हम अगर बात करें इसके डिलीवरी पोजीशन की आज की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं 19 फरवरी को जब मार्केट बंद हुआ है तो इस समय इसमें जो टोटल क्वांटिटी ट्रेड हुआ है वो लगभग सैंतालीस लाख बयालीस हज़ार शेयरों की ट्रेडिंग हुई है और इसमें 22 लाख लगभग 50% के आसपास इसमें डिलीवरी उठता हुआ दिखाई दिया है। और जो ये दिखा रहा है कि इसमें जो ट्रेडर हैं वो भी अच्छा खासा प्रॉफिट बुक कर रहे हैं और जो इन्वेस्टर हैं वो भी अच्छा खासा माल उठाते हुए नज़र आ रहे हैं। और चूँकि ये जो कंपनी जब से लिस्ट हुई है, जब से इसका आईपीओ आया है, उसके बाद से इसमें लगातार तेज़ी देखी गई है और यही कारण है कि इसमें प्रॉफिट बुकिंग भी अच्छी खासी हो रही है और जो है मात्र और मात्र 46% के आसपास ही इसमें डिलीवरी उठता हुआ दिखाई दे रहा है। अब हम अगर बात करें ireda के share price target की, तो चूंकि आप जानते हैं कि ये जो कंपनी फ्यूचर बेस्ड जो चीज़ें हैं, जो प्रोडक्ट हैं, उसमें ये फाइनेंस करती हुई दिखाई देती है और इसी बेस पे ये सारे के सारे टारगेट जो है ये दिए जा रहे हैं, वो इसी बेस पे दिए जा रहे हैं। और चूँकि पहले ही हम बता चुके हैं कि 2030 तक जो भारत सरकार का प्लान है कि लगभग 500 गीगावाट जो है एनर्जी, रिन्यूएबल एनर्जी से हम प्रदान करेंगे, तो इसीलिए इसका जो फ्यूचर बहुत ब्राइट बताया जा रहा है, क्योंकि जो भी प्रोजेक्ट इंडिया में चलेंगे और, और वो गवर्नमेंट बैक्ड होंगे, उसमें ये कंपनी फाइनेंस करते हुए दिखाई देगी और इसका फ़ायदा लॉन्ग टर्म में देखने को मिलेगा। और इसी संदर्भ में अगर हम बात कर लें इसके टारगेट प्राइस की, तो इसका जो 2024 का टारगेट प्राइस दिया जा रहा है वो दो सौ दस रुपये के आसपास का दिया जा रहा है। और ये जो कंपनी फ़िलहाल एक सौ रुपये के आसपास ट्रेड करते हुए दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे आप देख रही है जल्द ही आप देखेंगे कि दो सौ दस रुपये का जो टारगेट है ये अचीव करती हुई दिखाई देगी। इसके अलावा जो 2025 का टारगेट दिया जा रहा है दो सौ अड़तालीस रुपये के आसपास का टारगेट है और इसे ही देखा जा सकता है कि जल्दी अचीव कर सकती है। अगर लोकसभा का चुनाव में अगर ये वर्तमान गवर्नमेंट अगर रिपीट हो जाती है तो ये जो 2025 का जो टारगेट है 2024 में ही अचीव होता हुआ दिखाई दे सकता है। और 2026 का जो टारगेट है दो सौ छप्पन रुपये के आसपास दिया जा रहा है, जबकि 2027 का जो टारगेट है दो सौ चौहत्तर रुपये का दिया जा रहा है। वहीं अगर हम बात करें 2028 के टारगेट की तो तीन सौ एक रुपये का दिया जा रहा है, जबकि 2029 की अगर हम टारगेट की बात करें तो तीन सौ तीन सौ इक्कीस रुपये बताया जा रहा है और 2030 के अगर हम टारगेट की बात करें तो तीन सौ पचपन रुपये के आसपास बताया जा रहा है। तो कुल मिला जुला कर ये जो कंपनी फ़िलहाल एक सौ अठहत्तर रुपये पे जो ट्रेड कर रही है, उसका जो 2030 तक का जो टारगेट है वो फ़िलहाल साढ़े तीन सौ के आसपास का बताया जा रहा है। लेकिन मेरा ये मानना है ये जो टारगेट दिए गए हैं इसे ये कंपनी 2025 तक ही बीट करती हुई दिखाई देगी और तीन सौ चौवन रुपये का ये जो टारगेट 2030 का दिया जा रहा है ये फ़िलहाल ये जल्द ही अचीव करती हुए दिखाई देगी 2025 तक, क्योंकि ये जो कंपनी जिस क्षेत्र में काम करती है उसका फ्यूचर बहुत ही ब्राइट है। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि नए वीडियो की जो अपडेट्स है आपको ऐसे ही समय समय पे मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।